जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Tejas NCC Army चैनल में। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अल्फा ग्रेडिंग से एग्जाम्स पास करें और बाकी अपने जूनियर्स को भी बताइएगा इस चैनल के बारे में कि वो भी इस चैनल से पढ़ाई करके महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर A B C certificate exams में अल्फा ग्रेडिंग प्राप्त करें। तो चलिए, बहुत सारे कैडेटों ने कमेंट किया था कि Leadership से एक वीडियो बनाकर आप अपलोड कीजिए, Leadership टॉपिक का सारा क्वेश्चन आंसर्स उसमें हो। Leadership इसलिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि केवल Leadership से 70 Marks के क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं, केवल Leadership टॉपिक से। वीडियोज को लास्ट तक देखिएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। नेतृत्व। नेतृत्व लोगों के बीच विश्वास एवं उत्साह का निर्माण करता है और उन्हें अपने निर्देशन में कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। एक सफल नेता बनने के लिए व्यक्ति के अंदर दूरदर्शिता, प्रेरक शक्ति, पहल शक्ति, आत्मविश्वास और व्यक्तिगत निष्ठा जैसे गुण होने चाहिए, तभी वो सफल नेता बन पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेता किसे कहते हैं? आंसर, नेता एक ऐसा व्यक्ति होता है जो अपने समूह के आम सदस्यों से बुद्धिमत्ता और ज्ञान में आगे और उत्तरदायित्व के निर्वाह में अधिक भरोसेमंद होता है, या एक ऐसा व्यक्ति जो एक समूह का नेतृत्व करता हो और उस समूह के सामाजिक, आर्थिक, वित्तीय कारक और उनके व्यवहार के लिए जिम्मेदार होता है, नेता कहलाता है। नेक्स्ट, टाइप्स ऑफ लीडर, यानी नेता कितने प्रकार का होता है? तो यह तीन प्रकार का होता है, three types of leader. First, निरंकुश या पैदाइशी यानी ऑटोक्रेटिक लीडर, लोकतांत्रिक यानी काबिलियत वाला डेमोक्रेटिक लीडर, और अहस्तक्षेप यानी संस्थागत laissez faire leader. Next question, next है एक नेता के गुण यानी क्वालिटीज ऑफ अ लीडर।
L for loyal, lively यानी निष्ठावान, जीवंत, उत्साही, सहिष्णु, सतर्क, साहसी, अनुशासित, निर्णायक, ऊर्जावान, तत्पर, विश्वसनीय, सदाचारी, ईमानदार, सहृदय, स्वस्थ, मानवीय, बुद्धिमान, पहल करने वाला, धैर्यवान, दृढ़ निश्चयी। ये सारे एक नेता के गुण हैं। जैसे क्वेश्चन टेन मार्क्स आएगा तो आप इसमें से कोई भी दस लिख सकते हैं, फाइव मार्क्स का है तो फाइव लिख देंगे। नेक्स्ट है व्यक्तित्व का विकास कैसे करें। आंसर, निर्णायकता, जजमेंट, प्रतिरूपण, मिररिंग, प्रसन्नचित्तता, चीयरफुलनेस। इंग्लिश और हिंदी दोनों में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप एग्जाम्स में किसी में भी लिख सकते हैं। जो क्वेश्चन आपको इंग्लिश में याद है इंग्लिश में लिख सकते हैं, हिंदी में याद है हिंदी में लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। विश्वसनीयता, ट्रस्टवर्दीनेस, स्पष्टता, जस्टिफिकेशन, दृढ़ विश्वास, कन्विक्शन, सकारात्मकता, पॉजिटिविटी, नेतृत्व कौशल, Leadership स्किल्स, संवाद कौशल, कम्युनिकेशन स्किल्स और शारीरिक क्षमता, फिजिकल एबिलिटी। ये सारे ऐसे क्वालिटीज हैं जिससे कि व्यक्तित्व का विकास होता है। नेक्स्ट, चरित्र निर्माण में नेतृत्व की विशेषताएं। आंसर, पहल करना, साहस दिखाना, निश्चितता, उत्साह, नैतिकता, निष्ठा, निष्पक्षता, देशभक्ति, कर्तव्यनिष्ठा, समग्रता, अनुशासन, विनम्रता एवं सहानुभूति। ये सारे वैसे गुण हैं जो कि चरित्र निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व एवं चरित्र के विकास में NCC की भूमिका। आंसर, अभ्यास, इससे आत्मविश्वास का विकास होता है। ड्रिल, इससे आप बहुत सारा पॉइंट बना सकते हैं सारे। इसमें केवल मैंने पांच पॉइंट्स दिखाया है, इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं। जैसे ड्रिल, अनुशासन, पहल, साहस, निश्चितता, उत्साह और निष्ठा जैसे चरित्रिक गुणों का विकास होता है। शिविर यानी कैंप्स, देश के विविध संस्कृति का ज्ञान होता है और दृष्टिकोण व्यापक होता है। चरित्र का बहुमुखी विकास होता है कैंप्स के दौरान। सभी जगहों से अदर अदर स्टेट्स से कैडेट्स आते हैं। प्रतियोगिताएं यानी कॉम्पिटिशन्स, इससे कैडेट्स में टीम भावना और अभिव्यक्ति की क्षमता का पर्याप्त विकास होता है।
नेक्स्ट, खेल एवं साहसिक अभियान, sports and awareness activities. NCC कैडेट्सों को राष्ट्रध्वज, राष्ट्रगान और गणमान्य व्यक्तियों का सम्मान करना सिखाया जाता है। राष्ट्र भावना, देशभक्ति और कर्तव्यनिष्ठा जैसे गुणों और भावनाओं का प्रचुर विकास करता है। इस प्रकार NCC प्रशिक्षण कैडेट्स के समग्र व्यक्तित्व चरित्र का विकास करता है। आप Leadership टॉपिक के सारे क्वेश्चंस आंसर्स, सारे टॉपिक्स, सारे पॉइंट्स अच्छे से याद कर लेंगे, क्योंकि अकेला Leadership से 70 मार्क्स यानी 70 नंबर के क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जो कि आपके ग्रेड पर जिसका गहरा असर पड़ेगा। नेक्स्ट, महत्वपूर्ण नैतिक मूल्य। आंसर, ईमानदारी, समग्रता, पवित्रता, अनुशासन, निस्वार्थता, निष्ठा, निष्पक्षता, समानता, आत्मविश्वास, मदद और सम्मान, ये सारे नैतिक मूल्य हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास में सहायता करने वाले 10 मुख्य जीवन कौशल बताने हैं। आंसर, आत्मज्ञान, सेल्फ अवेयरनेस, तदनुभूति, एम्पैथी, तार्किक सोच, क्रिटिकल थिंकिंग, रचनात्मक सोच, क्रिएटिव थिंकिंग, समस्याओं को सुलझाने का कौशल, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, निर्णायकता, डिसीजन मेकिंग, पारस्परिक संबंध, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, प्रभावी अभिव्यक्ति, इफेक्टिव कम्युनिकेशन, भावनाओं पर नियंत्रण, कोपिंग विथ इमोशंस और तनाव पर नियंत्रण, कोपिंग विथ स्ट्रेस। तो Leadership से इतने ही क्वेश्चन आंसर्स हैं। 8 मिनट आपका आपको 70 मार्क्स दिला सकता है, इसलिए आप Video को पूरा देखें और Video को 2 से 3 बार देखें ताकि आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स Leadership के याद हो जाएं अच्छी तरह से और एग्जाम्स में आपके कोई भी क्वेश्चन छूट ना सके, क्योंकि यह 70 मार्क्स बहुत मायने रखता है आपके रिजल्ट के लिए। बाकी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसी तरह से टॉपिक वाइज अपलोड करता रहूँगा। Video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको जानकारियाँ कैसी लग रही है। धन्यवाद, जय हिंद।